और दोस्तों, तो आज लोग पढ़ने वाले हैं धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, जो आपका आर्टिकल 25 से लेके कहाँ तक है, आर्टिकल 25 से लेके 28 तक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आर्टिकल 25 में दिया हुआ है अंतःकरण की स्वतंत्रता, धर्म को मानने, आचरण करने तथा प्रचार करने की स्वतंत्रता। तो यहाँ पे तीन चार चीज़ें दिख रही हैं, अंतःकरण, धर्म को मानना, आचरण करना और प्रचार करना। तो चलिए हम लोग एक एक चीज़ को समझते हैं कि अंतःकरण का मतलब क्या है। तो अंतःकरण का मतलब ये है कि प्रत्येक व्यक्ति स्वतंत्र है, ठीक है, वो धर्म को मान भी सकता है, नहीं भी मान सकता है। संविधान उसको किसी भी धर्म को मानने की स्वतंत्रता देता है, या फिर वो माने या फिर ना माने, यानी कि वो नास्तिक भी हो सकता है, यानी कि वो नास्तिक भी हो सकता है। कौन? वो व्यक्ति। तो वो धर्म को मान भी सकता है, नहीं भी मान सकता है। मानने, आचरण करने, तो आचरण में क्या आएगा? कर्मकांड आएगा, अनुष्ठान आएगा, कृत्य जितने भी हैं वो सब आएंगे, ठीक है। अब प्रचार आप समझ रहे हैं, अपने धर्म को फैलाना। लेकिन यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, अगर हम लोग बात करें कर्मकांड की, हम लोग तो इसको अंतःकरण की बात समझ गए, लेकिन बात करें हम लोग आचरण की, तो आचरण जैसे ये दाढ़ी वगैरह रखना, टोपी पहनना, या फिर जैसे सिख लोग होते हैं कृपाण रखने का अधिकार उनको, उनके पास है। क्या रखते हैं? कृपाण वगैरह रखते हैं, तो वो एक धार्मिक स्वतंत्रता के अंतर्गत आता है, ठीक है। लेकिन ध्यान दीजिएगा, कृपाण रखते हैं कौन? सिख लोग। तो जो सिख लोग कृपाण रख सकते हैं, तो कृपाण रख तो सकते हैं, लेकिन हर जगह वो लेके नहीं घूम सकते। तो यहाँ पे अनुच्छेद 25 में ही कहा गया कि लोक व्यवस्था, किसमें? लोक व्यवस्था। दूसरा है आपका सार्वजनिक स्वास्थ्य की बात किया जाए और सदाचार की बात किया जाए, तो तीन जगहों पे ये अनुच्छेद 25 पर सीमा लगाया जा सकता है, लोक व्यवस्था के अंतर्गत, सार्वजनिक स्वास्थ्य के तहत और सदाचार के तहत, ठीक है। इन चीज़ों को ध्यान दीजिएगा। अगर हम लोग बात करें सिखों में, तो सिख में मैं बोला हूँ कृपाण रख सकता है, तो सिखों में एक प्रथा है आचरण की। वो सिख, सिख का आचरण क्या है? सिख में आचरण है पंच कक्का वाले। क्या है? पंच पंच कक्के। तो पंच कक्के का मतलब है कि ऐसे पांच तत्व जिसका अक्षर जो है क से शुरू होता है। प्रथम अक्षर क्या हो? क से स्टार्टिंग हो। कहाँ से? क से। तो जैसे केस हो गया तो सिख वगैरह केस भी रखते हैं। फिर कंघा, फिर कच्छा, कच्छा रखते नहीं पहनते हैं, ठीक है। कृपाण, कृपाण मतलब वही तलवार की बात की जा रही है। एक दो तीन चार, और कड़ा, और क्या कड़ा। तो वो उनके धर्म ग्रंथों के अनुसार पांच कक्के हैं जो वो धारण करते हैं। तो उनको अनुच्छेद जो आपका है पच्चीस है उनके अंतर्गत वो धारण कर सकते हैं, तो उनका आचरण है, ठीक है। तो अगर आचरण को लेके बात किया जाए तो जैसे कि संथाल, संथाल आपका है, संथारा, जिसको क्या बोलते हैं संथारा, ये जैन धर्म से रिलेटेड है। तो संथारा का मतलब है कि जल अन्न त्याग करके मृत्यु को प्राप्त हो जाना, ठीक है। तो ये जैन धर्म का एक कर्म कांड यूँ कह लें, आचरण है, जिसमें जैन धर्म उपासक क्या करते हैं, अपने आप को अन्न जल त्याग कर देते हैं और मृत्यु को प्राप्त हो जाते हैं। तो 2006 में राजस्थान हाई कोर्ट, जो राजस्थान हाई कोर्ट था सन आ, <clears throat> में जब बात ये पहुंची तो वो बताएं कि जो संथाल जैसे आचरण पे प्रतिबंध लगाया जाए क्योंकि अनुच्छेद ये 21 का उल्लंघन करता है। अनुच्छेद 21 क्या करता है? जीवन जीने का अधिकार का उल्लंघन करता है। और फिर ये भी कहा कि आईपीसी धारा जो 309 में पढ़ाया था इससे पहली कक्षाओं में, उसका भी क्या करता है, उल्लंघन करता है। लेकिन जब ये बात सुप्रीम कोर्ट पहुंची, जब सुप्रीम कोर्ट में अपील हुआ तो सुप्रीम कोर्ट में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि नहीं, जो संथाल है वो अनुच्छेद 21 का उल्लंघन नहीं करता, आईपीसी धारा 309 का विरोधी भी नहीं है, ये आपका एक मौलिक अधिकार है, यानी कि जैन धर्म का व्यक्ति संथाल कर सकता है। और फिर बीच में ही केस आया था ये 2014 में, लगभग 2014 में ही आया था। जो डॉटलर्स थे, डॉटलर्स मतलब होता है बच्चों, तो जो कुछ बच्चों के अभिभावक थे उन्होंने क्या किया कि सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दायर किया और कहा कि दीपावली में पटाखा जलाने पर रोक लगा देनी चाहिए।
और फिर अपना जो वकील वगैरह जो तर्क थे वो तर्क दिया कि एमसी मेहता केस में जो स्वच्छता स्वच्छ पर्यावरण का अधिकार एक मौलिक अधिकार है। जो एमसी मेहता केस था तो एमसी मेहता केस तो एमसी मेहता केस में ये बताया गया था कि स्वच्छ पर्यावरण का अधिकार एक मौलिक अधिकार है तो उसका उल्लंघन करता है, ठीक है। पटाखा जलाना, तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि पटाखा जलाना तो एक समझ लीजिए कि आपका धार्मिक स्वतंत्रता है, धार्मिक स्वतंत्रता मतलब कि आचरण है, हिंदू धर्म का आचरण है। तो वो बोली कि हम लोग आर्टिकल 21 पर रोक नहीं लगा सकते हैं। हाँ, ये कर सकते हैं कि कुछ अगर उल्लंघन हो रहा है तो उसमें कुछ चेंजेस कर सकते हैं। तो उन्होंने टाइमिंग दिया कि सिक्स ए एम से लेके, सॉरी सिक्स ए एम से लेके नहीं, उन्होंने बोला कि टेन पी एम से लेके आप सिक्स ए एम तक पटाखा वगैरह नहीं जलाएंगे और उसके बाद जला सकते हैं। और क्या कर सकते हैं उसके बाद, उसके बाद पटाखे का यूज कर सकते हैं। तो ये कुछ इसमें से अनुच्छेद 25 के तहत अनु अनुच्छेद 25 का उल्लंघन करते हुए, या यूँ कह लें कि अनुच्छेद 25 पर ही सुप्रीम कोर्ट में बहुत सारी याचिकाएं दायर हुई थी। अब एक केस, चलिए अब ज़्यादा केस पे बढ़ने का मतलब है कि ज़्यादा टाइम ओवर हो जाएगा, चलिए आगे बढ़ते हैं इसमें। तो इसमें हम लोग पढ़ लिए अनुच्छेद 25। अब आते हैं अनुच्छेद 26 पे। 26 में दिया है धार्मिक कार्यों के प्रबंध की स्वतंत्रता, यानी कि प्रत्येक धार्मिक समुदाय को धार्मिक मामलों में प्रबंध करने का अधिकार है। धार्मिक कार्यों को प्रबंध करने की स्वतंत्रता, इसे कहने का मतलब यह है कि प्रत्येक धार्मिक समुदाय को धार्मिक मामलों के प्रबंध करने का अधिकार है। जैसे एक केरल की बात करें हम लोग, बात करें हम लोग केरल की, तो केरल में अयप्पा स्वामी का एक मंदिर है। तो अयप्पा स्वामी ब्रह्मचर्य के उपासक थे, तो उसमें रजस्वला महिला का जाना प्रतिबंधित था। जिसमें रजस्वा रजस्वला महिला का जाना प्रतिबंधित था, यानी कि जो वे महिलाएं जो मासिक धर्म धर्म से पीड़ित हैं, या यूँ कह लें कि मासिक धर्म से ग्रसित हैं, ग्रसित जो भी समझें आप, ठीक है, आप समझ ही गए होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ।
तो उनको वहाँ पे जाने से रोका जाता था। तो 1965 में क्या हुआ कि सुप्रीम 1965 में क्या हुआ, केरल का जो विधानमंडल था वो कानून पारित कर दिया। 1965 में केरल का विधानमंडल कानून पारित कर दिया और कह दिया कि वहाँ पे अयप्पा स्वामी के मंदिर में महिलाएँ नहीं जा सकती, वे महिलाएँ नहीं जा सकती जो रजस्वला हैं, यानी कि जो मासिक जिनका धर्म आता है, वो महिलाएँ वहाँ पे नहीं जा सकती। फिर उसी कानून को उन्नीस सौ इक्यानवे में हाई कोर्ट ने भी सही ठहराया। जो वहाँ पे हाई कोर्ट था वो क्या किया, ये बोला कि आर्टिकल 26 के अनुसार ये क्या है, सही है। आर्टिकल 26 के अनुसार ये क्या है, सही है। तो फिर उसके बाद क्या हुआ कि इसको ले जाया गया सुप्रीम कोर्ट। फिर इसको कहाँ ले गए हम, कहाँ ले गए, सुप्रीम कोर्ट। और ले गया कौन, Indian young lawyer association case जो हुआ था 2018 में। कौन केस था, Indian young lawyer association case जो 2018 में हुआ था। इसमें महिलाओं का भी एक बहुत बड़ा ग्रुप था, वो ले गया कहाँ पे, सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट ने फिर जो उन्नीस सौ पैंसठ का विधानमंडल द्वारा कानून बनाया गया था उसको भी रद्द कर दिया गया, कर दिया। और जो हाई कोर्ट ने उन्नीस सौ इक्यानवे इक्यानवे में उसको सही ठहराया था उसका निर्णय को भी रद्द कर दिया और ये बताया कि नहीं, वो कहा कि यदि संविधान के द्वारा प्रदत्त सम्मान में मौलिक अधिकार का ये क्या करता है, उल्लंघन करता है। और ये बोला कि यह अनुच्छेद 25 का भी विरोधी है और धार्मिक स्वतंत्रता में बाधा डालता है, ठीक है। और किसके धार्मिक स्वतंत्रता में, महिलाओं के धार्मिक स्वतंत्रता में बाधा डालता है, इसलिए क्या है, गलत है। और महिला भी वहाँ पे जा सकती है और फिर वहाँ पे महिलाओं के लिए भी उसको खोल दिया गया, ठीक है। और इसी केस में सुप्रीम कोर्ट ने निर्धारित किया कि कि आचरण की बात किया जाए तो आचरण को उसने दो भागों में बांटा। पहला अनिवार्य धार्मिक आचरण, दूसरा बांटा गैर अनिवार्य धार्मिक आचरण। तो अनिवार्य धार्मिक आचरण की डिफिनीशन वो ये दिया कि अनिवार्य धार्म धार्मिक आचरण के अंतर्गत वे कार्य आते हैं जो धर्म का अभिन्न अंग है और जिनके अभाव में धर्म का पालन नहीं हो सकता, ठीक है। और गैर अनिवार्य धार्मिक आचरण में बताया कि वे धार्मिक आचरण जिनका उल्लेख तो ग्रंथों में है लेकिन जो धर्म का अनिवार्य अंग नहीं है। और फिर ये बताया कि अनु कि ये बताया कि सरकार जो राज्य है वो गैर अनिवार्य आचरण में बाधा डाल सकती है, यानी कि हस्तक्षेप कर सकती है, लेकिन अनिवार्य आचरण में नहीं कर सकती। तो वहाँ पे एंट्री की बात करें महिलाओं में, तो महिलाएँ का एंट्री जो था, रजस्वला महिलाओं की जो एंट्री थी वहाँ पे वो किसके अंतर्गत आ रही थी, गैर अनिवार्य आचरण के अंतर्गत आ रही थी। इसलिए क्या कर दिया गया, उस सुप्रीम हाई कोर्ट के निर्णय और जो विधानमंडल था वहाँ का, उसके द्वारा जो बनाया कानून था उसको रद्द कर दिया। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट हम लोग थोड़ा देख लें यहाँ पे। उसके बाद सत्ताईस, किसी विशेष धर्म के अभिवृद्धि के लिए कर नहीं देने की स्वतंत्रता, यानी कि ऐसा कोई कर नहीं लगाया जाएगा जिससे प्राप्त आय किसी धर्म विशेष की उन्नति के लिए व्यक्त किया जाता हो। यानी समझ रहे हैं कि ऐसा कोई भी समाज में या भी किसी धर्म के ऊपर कोई भी कर नहीं, टैक्स नहीं लगाया जाएगा जिससे कि किसी विशेष धर्म को फ़ायदा हो, ऐसा नहीं कर सकते। लेकिन ध्यान दीजिएगा कि जैसे कि कुंभ मेला या फिर हम लोग मुसलमानों झांकी पूरा निकलती है, उसमें जो पुलिस प्रशासन फिर आ, मेडिकल के लिए जो खर्च होता है वो कर सकती है, ठीक है, वो कर सकती है, लेकिन धार्मिक चीज़ों के लिए वो कुछ नहीं कर सकती। प्रशासनिक प्रशासनिक और स्वास्थ्य के लिए वो कुछ कर सकती है। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं आर्टिकल 28 में। तो आर्टिकल 28 में लिखा है कुछ शिक्षा संस्थाओं में धार्मिक शिक्षा या धार्मिक उपासना में उपस्थित होने की से स्वतंत्रता, यानी कि कुछ शिक्षा संस्थानों में धार्मिक शिक्षा या धार्मिक उपासना में उपस्थित होने से स्वतंत्रता, यानी कि राज्य और धार्मिक शिक्षा के संबंध को दिखाया गया है। ये बोला गया है कि राज्य की शिक्षा संस्थाओं में धार्मिक शिक्षा दी जा सकती है कि नहीं, इस पे ये वर्ण किया गया है। तो आइए अनुच्छेद 28 को अच्छे से समझ लेते हैं। आर्टिकल जो आपका है 28 को अच्छे से समझ लेते हैं। तो अगर हम लोग बात करें शिक्षा संस्थानों को, तो चार भागों में इसको हम लोग बांट दें। तो देखिए, ऐसी शिक्षा संस्थानें यानी कि राज्य द्वारा वित्त पोषित संस्था, यानी कि जिसको 100 से 100 परसेंट राज्य चलाती है, यानी कि वो राज्य के अधीन है, फंडिंग वगैरह सब कुछ राज्य देता है, तो इसमें धार्मिक शिक्षा नहीं दी जाएगी आर्टिकल उन अट्ठाईस के तहत। और दूसरा में है कि राज्य द्वारा राज्य द्वारा धार्मिक राज्य द्वारा आर्थिक सहायता प्रदान, यानी कि राज्य में कुछ मदद कर दी जाए, मान लीजिए कि 20 से 30 परसेंट, यानी कि कुछ समथिंग उसमें मदद हो रही है, तो वहाँ पे धार्मिक शिक्षा दी जा सकती है, लेकिन सॉरी धार्मिक शिक्षा दी जा सकती है लेकिन बाध्य नहीं किया जा सकता, बाध्यता यहाँ पे नहीं है, ठीक है। उसके बाद है कि राज्य द्वारा मान्यता प्राप्त, तो राज्य द्वारा जो मान्यता प्राप्त है उसमें भी धार्मिक शिक्षाएँ दी जा सकती हैं लेकिन बाध्य नहीं है, ठीक है। और चौथा है कि अन्य, अन्य का मतलब कि जो राज्य से बिल्कुल परे है, परे का मतलब कोचिंग संस्थाएँ वगैरह हो गई, तो उसमें धार्मिक शिक्षा दी जा सकती है और बाध्य भी किया जा सकता है। यानी कि ऐसी शिक्षा संस्थाएँ जो पूर्ण रूप से सरकार के अंडर में आती है उसमें शिक्षा, धार्मिक शिक्षा बिल्कुल नहीं दी जा सकती, एक परसेंट भी। और जो प्राइवेट सेक्टर है, जितने से कोचिंग संस्थाएँ वगैरह भी अन्य भी संस्थाएँ हो गई, उसमें क्या हो सकता है कि उसमें हम लोग धार्मिक शिक्षा दे सकते हैं और उसको अनिवार्य रूप से कर भी सकते हैं। लेकिन जो आपका राज्य द्वारा आर्थिक सहायता प्रदान हो या फिर राज्य द्वारा आर्थिक सहायता प्रदान या फिर राज्य द्वारा मान्यता प्राप्त, तो इसमें हम लोग धार्मिक शिक्षा ला सकते हैं लेकिन बाध्य नहीं कर सकते, ठीक है। तो इसी में केस हुआ था यह आपका कि योगा, तो अब यू यूएन ने भी विश्व योगा दिवस को स्वीकृति दे, दे दिया है। जो यूएन ने भी आपका है वो विश्व योगा दिवस को स्वीकृति दे दिया है। तो ये क्वेश्चन आ सकता है। तो फिर ये विश्व यूएन ने जो, सॉरी, अगर हम लोग योगा की बात करें तो योगा वगैरह देखा जाए तो एक विशेष धर्म से निकलता है, तो बाद में तो उस पर भी चर्चाएँ हो सकती हैं कि भाई देखिए आपका जो योगा है वो तो एक विशेष धर्म का, धर्म को दर्शाता है, तो हम लोग योगा करेंगे नहीं। तो फिर सुप्रीम कोर्ट ने यह भी शो किया कि धार्मिक शिक्षा का मतलब है कि धर्म ग्रंथ से संबंधित हो, धर्म गुरु के द्वारा हो, धर्म प्रचार उसका मुख्य उद्देश्य हो और आस्था भी आधारित हो, यानी कि चार चीज़ें होनी ही चाहिए, चार चीज़ें होनी चाहिए तब जाके वो होगा। तो अगर धर्म ग्रंथ की बात करें तो विशेष धर्म ग्रंथ तो है, लेकिन धर्म गुरु के द्वारा, तो यहाँ पे जो योगा सिखाया जाएगा वो विशेषकर धर्म गुरु होंगे ही नहीं, वो तो नॉर्मल टीचर हमारे होंगे।
धर्म प्रचार, उसमें धर्म प्रचार से कोई मतलब ही नहीं है, वो स्वास्थ्य चीज़ों को लेकर लेके दर्शाता है। धर्म प्रचार तो धर्म प्रचार होगा वहाँ पे होगा ही नहीं। आस्था, यहाँ पे आस्था कुछ है नहीं, सिर्फ इतना है कि अपने शरीर को स्वस्थ करना है। तो आर्टिकल 28 में इतनी बातें कही गई। तो आज हम लोग क्या पढ़े हैं? आर्टिकल 25, आर्टिकल 26, आर्टिकल 27 और आर्टिकल 28।